पानी कारनी उडीसा का ट्रैबल उनर गल्ल चाइल्ड तुरू फेस्टिवल, अब यह जो है उडीसा का एक ट्राइबल है, ट्राइबल सोसाइटी है, जो एक फेस्टिवल के तूरू गल्ल चाइल्ड का उनर करती है उसमें वो गर्ल चाइल्ड का ओनर करते हैं और उनसे आशिरवाद लेते हैं लड़कियों से उडिसा की एक ट्राइबल सोसाइटी है वो यह फेस्टिवल मनाती है पानी कार्णी फॉल्स इन हिंदू मन्तॉफ यह फेस्टिवल का नाम है कब कड़ती है चैतर के महीने में हिंदू का यानी मार्च अपरिल में पेरेंच उफ गर्ल सीक्स ब्लेसंग ऑफ ब्लेसंग ऑफ ब्लेसंग ऑफ ब्ली इवल स्प्रिट से बचाकर रखना तो मतलब यह जैसे हमारे हिंदों में दिवाली और वो चेंज होता रहता है ऐसे हिंके में भी एक फिक्स डेट नहीं होती हिंदू कलेंडर के कॉर्डिंग वो चेंज होता रहता है then he selects the girl to take part in the festival और उसके बाद peace to decide करता है कि इस festival में कौन-कौन सी girls participate करेंगे only those who have daughters can take part in this festival अब यह doctor लड़कियों का festivals है ना तो जिन parents की daughter होती है लड़कियां होती है वही इस festival में participate कर सकते है for participating the girls must be less than nine years of old age old and more than seven participate करने के लिए लड़की की एज seven से बढ़ी होनी चाहिए और nine से चोटी होनी चाहिए girls wear traditional attires tribal jewelry जो उनके कपड़े है na traditional वो पहनती है और jewelry पहनती है and they dance to tribal music और अपने tribal music पे वो dance करती है the tribals of Koraput gives lot of importance to girl child they observe different types of festivals to commemorate the girl's child Koraput is one really is the one region where people celebrate the birth of the girl कहता है यही बस मतलब यह tribals जो है Koraput के वो लड़कियों को बहुत importance देते है और यही एक ऐसी जगह है जहाँ पे अगर लड़कियों का जनन होता है तो उसको celebrate करते है हीएक है हीए्च सुरी यह डॉल फेस्टिवल है जपान का यानि यही बी Girls Day का अब डॉल्स से कौण खेलती हैं girls खोलती है boys तो खेलते हैं ठीक है हीएना मन सूरी डॉल्स फेस्टिवल टेक प्लेस मार्च 3 में और ये कब मनाया जाता है, कैसे मनाया जाता है, गर्ल्स डे के रूप में मनाया जाता है, जापान में बनाया जाता है, On this day, families pray for the happiness and prosperity of their daughter, इस दिन, जो families हैं, वो pray करती हैं, अपनी बेटियों की happiness के लिए और prosperity के लिए, मतलब वो खुशाल रहे, खुश रहे, उसके लिए बनाया जाता है,